वर्ड कप के बाद से ही टीम इंडिया में ऐसा लग रहा है जैसे सब कुछ ठीक नहीं चल रहा कैप्टन विराट कोली और वाइस कैप्टन रोहित शर्मा के बीच विवाद की खबरे ड्रेसिंग रूम से बाहर आ गई हैं जिस पर तरह तरह की बाते होने लगी जिसके बाद कैप्टन विराट को वेस्ट इंडीज दौरे पर जाने से पहले सफाई भी देनी पड़ गई थी कैप्टन विराट से विवाद की खबरों के बीच वाइस कैप्टन रोहित शर्मा ने कुछ ऐसा ट्वीट कर दिया है जिससे एक तरफ तो उनकी देश भक्ती जहलकती है तवही दूसरी तरफ इस ट्वीट को कैप्टन विराट और कोच रवी शास्त्री को जवाब के तौर पर भी देखा जा रहा है दरसल वेस्ट इंडीज दौरे पर जाने से पहले रोहित और विराट के बीच मनमुटाव की खबरे आने लगी थी जुस पर दौरे से पहले प्रेस कॉन्फरेंस करने आये कैप्टन विराट कोहली ने सफाई देते हुए कहा था मैंने हमेशा रोहित के खेल की तारीफ की है मैं मैं रहता हो, क्या मैं वेराट का उनका तुम करता दो पर अवराट दिवास करम हैं कर्केटी घंटी सेनारियों में और एडाड मना थापिए कि मैंने काया थूरू जाओ व्लावराट को जो खूशा अजए हैं तो वहीं टीम कोच रविशास्त्री ने कहा था टीम जिस तरह से खेलती है कोई भी खिलाडी टीम से बड़ा नहीं है अगर टीम में कुछ मध्भेथ होते तो हम तीनों फॉर्माट में अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाते रविशास्त्री का ये बयान 29 जुलाई को आया था जब टीम वेस्ट इंडीज रवाना हो रही थी इसके दो दिन बाद ही 31 जुलाई को रोहित शर्मा ने एक तस्वीर ट्वीट की जिसमें वो पवेलियन से ग्राउन पर जाते दिख रहे हैं तस्वीर के कैप्शन में रोहित शर्मा ने लिखा है मैं सिर्फ अपनी टीम के लिए नहीं बलकि अपने देश के लिए खेलता हूँ रोहित शर्मा के स्वीट को रविशास्त्री को जवाब माना जा रहा है क्योंकि रविशास्त्री ने कहा था कि टीम से बड़ा कोई खिलाणी नहीं है रोहिशर्मा के स्वीट को अब तक डेर लाग से भी जादा लोग लाइक कर चुके हैं तो वहीं करीब 13,000 लोग रीट्वीट कर चुके हैं रोहिशर्मा के स्वीट पर एक ट्वीटर यूजर ने लिखा बहुत हो गई बीवी की मनमानी अब की बार रोहिट की कपतानी एक ट्वीटर यूजर ने लिखा है जब आप अपने देश और जड़ों के बारे में बात करते हैं तो आपको भक्त और बीजेपी आईटी सेल के सदस्य होने का लेबल लगा दिया जाएगा वेस्ट इंडीस दोरे पर जाते वक्त विराट कोली और शिकर धवन ने ट्वीटर पर दो तस्वीरें भी पोस्ट की थी विराट कोली की पोस्ट की हुई तस्वीर में रोहित शर्मा नजर नहीं आ रहे थे वो हाला कि शिखरधवन की पोस्ट की हुई तस्वीर में जरूर थे इतना ही नहीं विराट कोली ने आज यानी शुक्रवार को भी एक तस्वीर ट्विटर पर डाली जिसमें कोली, जडेजा, केल राहूल समेत आठ खिलाडी है लेकिन इस तस्वीर में भी रोहित शर्मा विराट के साथ नजर नहीं आ रहा है जो इशारा कर रहा है कि अभी भी टीम में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है वैसे बता दें, वेस्ट इंडीज दोरे पर तीनो फॉर्माट में विराट कोली टीम के कप्तान होंगे जबकि रोहित शर्मा वंडे और टी-20 सिरीज में टीम के उप कप्तान होंगे इसके अलावा जिंक रहारे टेस्ट सिरीज में उप कप्तानी करते नजर आएंगे MS Dhoni की गैर मौजूदगी में रिशप पन को बता और विकेट कीपर बल्लेबाज तीनों फॉर्माट के लिए टीम में जगह मिली है इस दौरे पर टीम इंडिया तीन T20, तीन वन डे और दो टेस्ट मैचों की सिरीज खेलने वाली है पहले दो T20 मैच 3 और 4 अगस्त को फ्लोरिडा में खेले जाएंगे वहीं इस दौरे पर खेले जाने वाली दो टेस्ट मैचों की सिरीज ICC World Test Championship का हिस्सा है अपर निचा एजिया आप लॉक मत किजे प्लीऍटा आप डिचे लेक्ट लेक्ट पिछे चले जाये जाए जाये जाये तो या फिर साइडना जाये साइडना एटीन आ है यूरा लॉक अटो लाहन बोग इंडियो निएज टो नोडग है पर पर जिए एक से लिए बारेश बहुत है लिए बारिश बोटेश भोटेश लिए बोग ग्दाने लिए। सामीर अम ales I think it's a great thing, to be honest. We all were looking forward to it because very honestly, we felt like there were a few series in between ker ऩूह पकारी मेरे इक गपλιट service बेश्हेसे फीटेसे आरं Quindi आफ ब्रेच अफ यह अंग ठ Watts सॉ 본 आप्त आरि मोमनुब्त इजक एम इंक दिन जब को वरेगा उली इंstra severity वरेगा प्रेगा एंग ठीओ, है. एंस वरेगा न एंथ यहांव मे Edda लिट श्री अवक्न E और झाल को बाचली को अविवार्ट। है उफे एक झाल को आएक आए भी झाल को पूरिवार्ट जाए इसका है जब विवार्ट। जो कि अभी है झाल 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 की एक और All the teams I'm sure are going to enjoy a lot through this whole journey of the Test Championship. Kaplan, how do you learn the West Indies in terms of the T20s which are coming up and also the ODIs? What's the focus going to be in the T20s, two T20s and the ODIs? You just spoke about the Tests. Well, West Indies obviously is a great place to go and play cricket. It's a relaxed place. We've all enjoyed playing cricket there. The T20s, as you've seen, the squads, you know, when I met the selectors, the basic message from them was to try out a few players that they had in mind. And I think it's a very exciting opportunity for all the guys who are stepping in for the first time. The ODI side is more or less, you know, balanced. We've been doing really well. The Test side, it's needless to say the kind of performances we have put in. So, I'm particularly excited about the first three T20s because, as I said, new lot of players coming in. Some players have done really well in the format and shown great composure under pressure in tournaments like the IPL and domestically as well. So, yeah, it's a great marker, I think, for all those guys and for us as a team as well to have them in the squad. So, can you take a break after the last three T20s, like the World Cup, especially from the Limited Ours TV? Was I tempted to take a break? Right. And the other part is, what's your decision to play the Limited Ours, like how much was this to do with the fact that the World Cup 20 is just around the corner of $50 or $1 and in this playing an unprecedented 20 T20s in the next six months? See, our rest period is put on record. It's all on email to the board. It's done by the trainer and the physio together. So, I don't know what report they have created. I honestly haven't seen it. They hadn't had any conversations with the players until that point of time. So, in my mind, until the time the trainer and physio tell me, now you need to rest and recover because your progress is such and such. Because we collect all data from all games and for some players the workload is more than the others. I averaged about 15 kilometers a game in the World Cup. So, it really depends on those two professionals. You know, everyone's doing a job. Everyone's been assigned a responsibility. So, I don't know the communication that was sent out to the selectors because nothing was communicated to me in terms of rest. Yes, from the point of view of us not making it through to the finals of the World Cup and bowing out, I think it's an important time for the team to regroup and come together as a side. As you said, there's a T20 World Cup next year. There's always something to look forward to. I know we all were very disappointed with not going through to the finals and probably winning the World Cup. But you have to move on and you have to accept defeat as well and move forward and look forward to new things. So, as I said, new players coming in, it's an opportunity for them to establish their skill sets. For me as a captain to have new players on the side, you know, get them together. I think international cricket always presents you with opportunities and challenges which I always look forward to. So, as you said, there are two backtracks. Next year, I do. So, if you don't have a format in the shape of late now, how does it move away from you? So, if you're not playing any... ...